दोस्तों, आईए हम आज जानते हैं कि हरी मिर्च खाने से क्या-क्या फाइदे होते हैं। आपको बता दें कि इससे आपका मोटापा भी घट जाता है। कई लोगों को तीखा खाना बहुत पसंद होता है, तो कुछ लोग तीखे से परहेच करते हैं। मिर्च भले ही तीखा हो, लेकिन इसके फाइदे बहुत सारे हैं। इतना ही नहीं, छोटी से दिखने वाली मिर्च ना सिर्व आपके सहथ के लिए फाइदे मन्द है, बलकि कई बीमारियों से भी बचाता है। यदि आप खाने के साथ ताजी और हरी मिर्च का सेवन करते हैं, तो यह विटामिन सी प्रदान करता है। इसलिए अक्सर आपने देखा होगा कि कई लोग खाने के वक्त सलाद के साथ मिर्च खाना पसंद करते हैं। यदि आप मिर्च नहीं खाते हैं तो धीरे धीरे इसकी आदत डालनी चाहिए क्योंकि यह आपके सहब के लिए बेहत फायदे मंद है। आईए जानते हैं कि आखिर मिर्च का और किन तरह से प्रियोग करने से हमें फायदा मिल सकता है। मिर्च घटाता है मोटापा। हरी मिर्च सबजी में डाल कर खाने से जादा फायदे मंद होती है। इसका नियमित प्रयोग करने पर आपका मोटापा घटता है क्योंकि इसमें मिलने वाला एंटी आक्सिदेंट मोटापे को कंट्रोल करता है और चर्वी बनने से रोकता है कैंसर का करता है रोक थाम हरी मिर्च की दंडियां तोड़ देने से वे कई दिनों तक खराब नहीं होते हैं मिर्च में एंटी आक्सिडन नामक कुछ ऐसे तत्व हैं जो कैंसर की रोक थाम करता है मिर्च में विटामिन सी भी होता है एक ताजी हरी मिर्च एक नारंगी के बराबर होती है इसलिए हमें खाने के साथ इसका रोजाना सेवन करना चाहिए मलेरिया में बेहत फायदे मंद यदि आपको मलेरिया का बुखार हो गया है तो हरी मिर्च आपके लिए बेहत फायदे मंद हो सकता है इस दोरान आपको मिर्च को खाना नहीं बलकि एक हरी मिर्च के बीज निकाल कर दो घंटे तक अंगूठे में बांदे इस तरह दो तीन बार बांदने से मलेरिया बुखाराना बंद हो जाता है हलाकि यह तरीका जादातर लोगों के लिए कारगर साबित हुआ है यदि इससे कोई फायदा ना हो तो सीधे डॉक्टर से संपर करना चाहिए जलने पर मिर्च का ऐसे करें यूज आप भले ही यह सुनकर चौंक जाएंगे कि जलने पर मिर्च का इस्तमाल कौन करता है लेकिन कुछ आईरवेदिक वैद्यों के मुदाबिक यह बिलकुल सही है क्योंकि मिर्च में ऐसे कई गुण होते हैं जिसका हमें पता नहीं होता हरी मिर्च पानी डाल कर पीस कर लेप बना ले और यदि जले हुए हिस्से पर इसका लेप लगाएंगे तो लाब होगा क्योंकि इसमें मौजूद एंटी आक्सिडेंट जलन को कम करता है और फपोले पढ़ने से रोक थाम करता है मूड को बनाता है खुशनुमा यदि आप डिप्रेस में है या फिर अफसेट मूड में है तो ऐसे में मिर्च आपका मूड सही करने में सहायक होता है बले ही आप इसे मजाक में ले रहे हों लेकिन या बिलकुल सच है क्योंकि हरी मिर्च को मूड बूस्टर के रूप में भी चाना जाता है या मस्तिस्क में एंडोफिन का संचार करती हैं जिससे हमारा मूड काफी हद तक खुशनुमा रहने में मदद मिलता है